नमस्कार दोस्तों, पुरुषों में प्रीमेच्योर Ejaculation बहुत ज़्यादा होती है और इरेक्टाइल डिसफंक्शन की भी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। तो दोस्तों, मैं आज आपको एक जर्मन homeopathic medicine के बारे में बताने वाला हूँ जो प्रीमेच्योर Ejaculation और इरेक्टाइल डिसफंक्शन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इसके साथ साथ पुरुषों में होने वाली आ, ऐसी प्रॉब्लम के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होने वाली है ये मेडिसिन। तो मैं Dr Ravi, आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, पुरुषों में प्रीमेच्योर Ejaculation की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है, जिसे हम अशीघ्र पतन भी बोलते हैं। इसके साथ साथ इरेक्टाइल डिसफंक्शन की भी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। इसके साथ साथ हमें spermatorrhoea means involuntary sperm discharge, जिसे हम Nightfall भी बोलते हैं, ये सब कंडीशन देखने को मिलती है। Ejaculation जो टाइमिंग जो होता है कि वो धीरे धीरे कम होने लगता है। ये ज़्यादातर जो 40 साल के ऊपर है उनमें ये प्रॉब्लम ज़्यादा देखने को मिलती है प्रीमेच्योर Ejaculation की और इरेक्टाइल डिसफंक्शन की। तो दोस्तों, आज मैं आपको पॉवरफुल homeopathic medicine बताने वाला हूँ। ये आर नंबर की डॉक्टर रिकवेग की आर ग्रुप की जो मेडिसिन होती है उसमें से प्रीमेच्योर Ejaculation के लिए और इरेक्टाइल डिसफंक्शन के लिए आर नंबर की 41 नंबर की जो मेडिसिन आती है उसके बारे में आज हम बात करेंगे। बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों, इसे आप देख लीजिए, इसका पिक्चर मैं लगा देता हूँ। आर फोर्टी वन एक बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है प्रीमेच्योर Ejaculation के लिए और इरेक्टाइल डिसफंक्शन के लिए, और साथ ही साथ उन दोस्तों के लिए जो आ, जिनको प्रॉब्लम होती है Nightfall की, उनमें आर फोर्टी वन बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ज़्यादा वर्क करेगी। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इस मेडिसिन में कौन-कौन सी मेडिसिन डली है। इसके साथ साथ बात करेंगे उसका क्या-क्या काम है। उसके बाद मैं बताऊंगा दोस्तों कि इस मेडिसिन को कैसे यूज़ करना है। दोस्तों आ, सबसे पहले जान लेते हैं इसमें कौन-कौन सी मेडिसिन डली है। तो आर फोर्टी वन में जो सबसे पहली मेडिसिन है वो एसिड फॉस है। एसिड फॉस इम्पोटेंसी के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव कह सकते हैं, बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है। इसमें कमज़ोरी के कारण ये सारी प्रॉब्लम होती है। अगर आपको कमज़ोरी है तो उस कंडीशन में एसिड फॉस को आप यूज़ करें, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
इसमें जो दूसरी मेडिसिन है एग्नस कास्ट। एग्नस कास्ट एक बहुत ही जानी मानी मेडिसिन है इम्पोटेंसी के लिए। अगर आपको बिल्कुल भी इच्छा नहीं हो रही है, दोस्तों आप समझ सकते हैं मैं क्या कह रहा हूँ, और इसके साथ साथ बहुत ही ज़्यादा कमज़ोरी महसूस हो तो इस कंडीशन में एग्नस कास्ट बहुत ही यूज़फुल होने वाली है आपके लिए। दोस्तों अब बात कर लेते हैं तीसरी मेडिसिन चाइना ऑफिसिनेलिस। ये मेडिसिन अगर आपको बहुत ज़्यादा कमज़ोरी है तो उसमें बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। इसके साथ साथ अगर इम्पोटेंसी है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन है और प्रीमेच्योर Ejaculation है, इसमें भी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है ये। दोस्तों अब बात कर लेते हैं चौथी medicine conium maculatum. Conium maculatum इसमें जो पेशेंट होता है बहुत ही गुस्सैल होता है, चिड़चिड़ा होता है और गुस्सा और चिड़चिड़ा होने के कारण उसकी इच्छा बिल्कुल ही नहीं करती है। कोनियम मैक भी एक बहुत अच्छी मेडिसिन है इम्पोटेंसी के लिए। दोस्तों अब बात कर लेते हैं पांचवी मेडिसिन। पांचवी मेडिसिन इसमें डली हुई है डामियाना। डामियाना एक बहुत ही ज़्यादा यूज़ होने वाली मेडिसिन है इम्पोटेंसी प्रीमेच्योर Ejaculation में, क्योंकि ये ये हमें प्रोवाइड करती है genital ऑर्गन को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है, मतलब कि genital ऑर्गन को ताकत देने का काम करती है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं छठी मेडिसिन। छठी मेडिसिन आर फोर्टी वन में सीपिया डली हुई है। सीपिया अगर आप बहुत जल्दी थक जाते हैं और आप बिल्कुल भी पसंद नहीं करते तो उस कंडीशन में ये मेडिसिन बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होने वाली है और इसके साथ साथ प्रीमेच्योर Ejaculation और इरेक्टाइल डिसफंक्शन के लिए भी बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। इसमें जो नेक्स्ट मेडिसिन डली है सातवीं और last testis medicine. Testis medicine testosterone hormone जो होता है उसको इंक्रीज़ करने में काम आती है और जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन होता है वो हमारे एक्साइटमेंट को बढ़ाने का काम करती है। तो दोस्तों ये जो सारी मेडिसिन है वो आर फोर्टी वन में डली हुई है, मतलब आर फोर्टी वन का ये कॉम्बिनेशन है। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसका यूज कैसे करना है। इस मेडिसिन को पंद्रह पंद्रह बूंद आधे कप पानी में सुबह, दोपहर और रात में लें। दोस्तों ये मेडिसिन बहुत ही यूज़फुल होने वाली है शीघ्र पतन के लिए और इरेक्टाइल डिसफंक्शन के लिए, साथ ही साथ Nightfall में भी ये बहुत ज़्यादा उपयोगी होने वाली है। इरेक्टाइल डिसफंक्शन मतलब कि क्वेश्चन के समय At the time of coition उस समय में इसकी जो position होनी चाहिए वो position में नहीं आ पाती है। इसे हम इरेक्टाइल डिसफंक्शन बोलते हैं। दोस्तों अगर आपको ये problem है तो आप इस medicine ka यूज़ कर सकते हैं। आ, आप यूज या इस medicine ka आप यूज़ कीजिए और आ, फिर मुझे आप कमेंट में ज़रूर बताएं। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, मेरा सुझाव कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। Be healthy, be safe.